हेलो फ्रेंड्स, आप mukesh goyal। I hope कि आप सारे बहुत अच्छे हैं। और फ्रेंड्स, हम आज hypothesis यानी कि परिकल्पना के कंसेप्ट को अच्छे से समझेंगे। और आपको पता है ये hypothesis का जो कंसेप्ट है ये बहुत सारे पेपर्स में आपके ugc net के, अ, फर्स्ट पेपर में भी आता है और कई सारे सेकंड पेपर्स है जैसे एजुकेशन में भी पूछा जाता है या फिर हर जगह जहाँ पे रिसर्च एप्टीट्यूड या रिसर्च का जहाँ जिक्र होता है वहाँ पे हर जगह पूछा जाता है। और hypothesis का कंसेप्ट आपको अच्छे से शांति से समझना है कि hypothesis होती क्या है, कितनी तरह की हम hypothesis के बारे में बात करते हैं, एग्जाम्पल के साथ हर चीज़ को समझने की पूरी की पूरी कोशिश करेंगे। ठीक है ना फ्रेंड्स। चलो बड़ी शांत और कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे बाद में टॉपिक को समझने के बाद, तो आराम से रिलैक्स होके सारी चीज़ों को सुनना है। hypothesis का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जब तक ये कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा तब तक हम आगे नहीं बढ़ेंगे, क्योंकि आप जब रिसर्च पढ़ते हैं या रिसर्च हम करते हैं तो हमें हाइपो जो हमने hypothesis बनाई होती है तो उस hypothesis को हम टेस्ट करते हैं कि जो हमने hypothesis बनाई थी वो ठीक है कि नहीं, ठीक है ना। तो hypothesis का परीक्षण करते हैं, वो कैसे करते हैं, hypothesis होता क्या है, कितने तरह की होती है, ये सारी बातें हमें करनी है, ठीक है ना। चलो बहुत बढ़िया। अ, ये S W M G app है जिसमें हम पेपर वन कंप्लीट पढ़ते हैं ugc net का, और पेपर टू इन्वायरमेंटल साइंस और पेपर टू एजुकेशन पढ़ते हैं। कैसे आप इनरोल कर सकते हो ये हम लास्ट में बात करेंगे अपनी S W M G app के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले कुछ शब्दों के बारे में जान लेते हैं कि hypothesis यानी कि परिकल्पना होती क्या है। तो आप इस नाम से भी समझ रहे हो कि ये टेंटेटिव कोई स्टेटमेंट होता है। टेंटेटिव का स्टेटमेंट का मतलब ये एक तरह से अस्थायी स्टेटमेंट है। इसको आप टेंटेटिव परमानेंट तो नहीं कह सकते ना, एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है, क्योंकि जो आप परिकल्पना या hypothesis बना रहे हो वो हो सकता है वो सही भी हो और वो, अ, सही ना भी हो, ऐसा हो सकता है। तो ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है, है ना। तो ये आपसे सीधा मैच करने के बारे में भी क्वेश्चंस पूछा जाता है, या ये भी पूछ लेते हैं कि hypothesis के बारे में कौन सी बात, अ, ट्रू है यानी कि सच है। तो hypothesis यानी कि परिकल्पना क्या है, एक अस्थायी कथन है, या हम ये कह सकते हैं, अ, ये एक प्रिडिक्शन है कि ऐसा होगा। जैसे आप अभी तैयारी कर रहे हैं, है ना, कोई भी एग्जाम की, तो आपकी एक परिकल्पना है कि ये एग्जाम क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है आपका, या यूँ कह सकते हैं एक एजुकेटेड गैस है, है ना, एक पढ़ा लिखा हमने एजुकेटेड तुक्का मारा है कि ऐसा हो सकता है, ऐसा हो सकता है, यानी कि एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है कोई भी जो hypothesis यानी कि परिकल्पना जो होती है। और एक अच्छी hypothesis किसको कहोगे आप? एक अच्छी hypothesis वही होगी जो क्लियर होगी और प्रिसाइज होगी, ठीक है ना। एक अच्छी परिकल्पना एक तो स्पष्ट होनी चाहिए बिल्कुल, और बिल्कुल सटीक होनी चाहिए, वही अच्छी hypothesis है, ठीक है ना। और hypothesis हमेशा ऐसी बनानी चाहिए, परिकल्पना हमेशा ऐसी बनानी चाहिए जिसका हम परीक्षण कर सकें, है ना। इस it should be capable of being tested, ये बात आपको ध्यान रखनी है। और hypothesis बिल्कुल सिंपल होनी चाहिए, स्पष्ट शब्दों में होनी चाहिए, तभी आप चीज़ों को ठीक से कर पाओगे। तो ये hypothesis के बारे में है। यहाँ आपको इतना याद रखना है, और तो सब बातें आपको अच्छे से समझ में आई गई होगी।
कि ये hypothesis एक है, वो टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है, अस्थायी एक कथन होता है, इस बात को ध्यान रखना। और समझ भी गए होंगे क्यों होता है, क्योंकि जो हम hypothesis, क्योंकि नाम कह रहे हैं परिकल्पना है ये, तो ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होगा, कोई निश्चित तो नहीं हो सकता ना, हो भी सकता है और नहीं भी, तो इसलिए इसको बोलते हैं हम ये एक टेंटेटिव स्टेटमेंट है, ये आपको ध्यान रखना है फ्रेंड्स, ठीक है, इतनी बात ध्यान रखनी है। उसके बाद आपको एक बात पता होगा या नहीं पता है तो इसको आराम से समझना कि hypothesis बेसिकली दो तरह की हम बात करते हैं, एक होती है null hypothesis और एक होती है alternative hypothesis. Null hypothesis जैसे नाम ही बोल रहा है, नल मतलब शून्य, एक तो है शून्य परिकल्पना और alternative hypothesis जिसको हम बोलते हैं वैकल्पिक परिकल्पना। एक एग्जाम्पल से समझते हैं, है ना, एग्जाम्पल समझते हैं, ठीक है। मैं कह रहा हूँ जो hypothesis है वो दो तरह की होती है, एक तो होती है एच नोट से डिनोट करते हैं जिसको, ये है null hypothesis यानी कि शून्य परिकल्पना, ये है नल, ठीक है। और एक है एच वन भी लिख देते हैं या एच ए भी लिख देते हैं, जिसको alternative hypothesis भी बोलते हैं या वैकल्पिक भी बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो देखो एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लो कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी है, दवाई बनाने वाली कंपनी है, और वो कोई मार्केट में उसकी कोई टैबलेट आ रही है, अभी आ ही रही है, मतलब अभी चल रही है, उस टैबलेट की बात कर रहे हैं, ये एक कोई टैबलेट आई हुई है मार्केट में, ठीक है। और अब एक नई टैबलेट वो निकालने जा रहा है मार्केट में, ठीक है ना, पहले से कोई टैबलेट आई हुई है, है ना, और उसी बीमारी से रिलेटेड अपडेट करके कुछ एक नई टैबलेट निकालने की बात कर रही है कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी, ठीक है। तो आप वो एक सर्वे करवाना चाह रही है, ठीक है ना, एक सर्वे करवाना चाह रही है। जैसे मान लो एग्जाम्पल के तौर पे कि भारत में इस टैबलेट को कितने लोग कंज्यूम करते हैं, ठीक है, इस टैबलेट को कितने लोग कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो अब आपको पता है जो हम ब्रॉड लेवल पे जो सैंपल जो होता है उसको जित क्या बोलते हैं ब्रॉड लेवल पे जिस पे अपना कंप्लीट जो होता है यूनिवर्स, इसको हम क्या बोलते हैं कि ये पॉपुलेशन है। और पॉपुलेशन में से हमें क्या करने होते हैं, कुछ सैंपल लेने होते हैं, क्योंकि जैसे आप ब्लड सैंपल देने जाते हो तो ऐसे तो नहीं कि पूरा खून दे आते हो, लो ले लो भाई, ऐसे कुछ सैंपल करते हैं, है ना। सैंपल क्या होता है, जो कंप्लीट एक तरह से ये सब सेट होता है जो कंप्लीट रिप्रेजेंट कर दे, ठीक है। तो वैसे ही मान लेते हैं हम सैम्पलिंग करेंगे, जैसे कि कितने लोग, एक एक के घर जाना तो पूछना संभव नहीं है, इसके लिए हम सैम्पलिंग करेंगे। तो सैम्पलिंग दो तरह की हम कर सकते हैं, प्रोबेबल सैम्पलिंग और नॉन प्रोबेबल सैम्पलिंग। प्रोबेबल में, प्रोबेबल में क्या होगा, इक्वल चांस रहेगा, every sample have equal chance probable में, क्योंकि रैंडमली हम सैंपल इकट्ठा करेंगे। और नॉन प्रोबेबल में हम, मैंने कहा कि मैं मेरे जानकार वाले जो लोग हैं जिस जगह में रहते हैं वहीं से सैंपल करूंगा, वहाँ पे मेरी जजमेंट है, कोटा सैंपलिंग किसी भी तरह की हो सकती है, तो वो एक सैंपलिंग का मुद्दा बन जाता है। लेकिन एक बार hypothesis में आप वापस आओ, मैंने क्या कहा कि कोई टैबलेट है, ये कोई फार्मास्यूटिकल कंपनी है, उसकी ये, ये देख रहा है कि कितना कंजप्शन है। तो हमने एक एग्जाम्पल के तौर पर माना कि उसका जो कंजप्शन अभी है, अभी जो कंजप्शन कर रहे हैं वो मान लेते हैं कि आ, कितने मान लेते हैं, मान लो 15% लोग इसको कंज्यूम कर रहे हैं, 15% इसको इस टैबलेट को ले रहे हैं, एग्जाम्पल के तौर पे, ठीक है। कितने परसेंट ले रहे हैं, पंद्रह परसेंट लोग इस टैबलेट को ले रहे हैं, ठीक है। तो जो और नई टैबलेट आएगी उसके बारे में सर्वे चल रहा है, तो जो null hypothesis कहेगा, जो शून्य परिकल्पना जो कहेगा, वो क्या कहेगा कि भाई इसको पंद्रह ही पंद्रह परसेंट ही इस नई वाली को कंज्यूम करेंगे, there will be no difference, यानी कि शून्य परिकल्पना है वो किसी भी तरह का डिफरेंस नहीं मानती है, नो डिफरेंस, इसकी परिकल्पना ही नल है, यानी कि इसकी जो परिकल्पना है वो शून्य है, hypothesis है वो नल है। वो कह रहा है अगर न्यू टैबलेट निकालेंगे तो उसका भी कंजप्शन क्या होगा, पंद्रह परसेंट ही होगा। जैसे हम या फिर एक एग्जाम्पल और ले लेते हैं, मान लो किसी काम को करने के दो मेथड है, मेथड ए और मेथड बी। तो जो null hypothesis है वो कहेगी कि जो दोनों के दोनों मेथड है वो इक्वली इंपॉर्टेंट है, या फिर इक्वली क्या है उनका एक सेम है, उनमें कोई डिफरेंस नहीं है, नो डिफरेंस की बात करता है, ठीक है। जैसे मेल और फीमेल है वो इक्वली इंटेलिजेंट होते हैं, मतलब ये डिफरेंस की बात करता ही नहीं, null hypothesis है। तो ये फार्मास्यूटिकल वाला आपको समझ में आया कि जो टैबलेट पहले आ रही थी ना पंद्रह परसेंट वो लोग कंज्यूम कर रहे थे, नई वाले को भी पंद्रह परसेंट ही कंज्यूम करेंगे, ये बोल रहा है कि no difference, there will be no difference. जबकि alternative hypothesis कहेगा कि भाई पंद्रह तो नहीं करेगी, ठीक है ना, पंद्रह नहीं करेगी, क्योंकि ये क्या कह रहा है, ये तो नल नहीं है ना, ये अल्टरनेटिव है। और अल्टरनेटिव जो hypothesis कहता है कि डिफरेंस होता है, जैसे हमने और एग्जांपल लिया, कह रहे हैं कि बी मेथड ज्यादा अच्छा होता है ए से, ये बोल देगा ये, या ये बोल दिया कि girls are more intelligent than boys, ये कौन बात करता है, ये alternative hypothesis है, तो वो बात करता है। आपको समझ में आई। null hypothesis क्या कहता है कि there will be no difference, किसी भी तरह का डिफरेंस नहीं होगा क्योंकि ये परिकल्पना नल है, ये शून्य है। जबकि alternative hypothesis कहेगा कि हाँ डिफरेंस है, ठीक है। जैसे ये कह दिया फार्मास्यूटिकल वाले एग्जांपल में कि ये पंद्रह परसेंट कंज्यूम नहीं करेंगे, ठीक है, और ये कह रहा है पहले कर रहे थे उतना ही फिर करेंगे, यानी कि ये अपना कोई भी आ, मतलब वो नहीं कर रहा, डिफरेंस नहीं लेके आ रहा। तो यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई, ठीक है, यहाँ तक समझ में आ गई। अब क्या करोगे आप, आपने अब डाटा इकट्ठा करना शुरू करोगे। जैसे मान लो आपने कोई hypothesis बना ली है, परिकल्पना बना ली आपने कि इतने परसेंट करेंगे, इतने परसेंट, एक परिकल्पना हमने बनाई है। उसके बाद हम क्या करते हैं, डाटा का कलेक्शन करते हैं, डाटा का संग्रह करते हैं और फिर हम डाटा का एनालिसिस करते हैं, यानी कि डाटा का विश्लेषण करते हैं, ठीक है ना। डाटा का विश्लेषण करेंगे। अब कोई भी टेस्ट लगाएंगे हम, है ना, स्टैटिस्टिक्स का पोर्शन है, सांख्यिकी का पोर्शन है। मान लेते हैं हमने काई स्क्वायर टेस्ट लगाया, ठीक है ना, है ना, टी टेस्ट लगा दिया, जेड टेस्ट लगाया, कोई भी टेस्ट लगा देंगे, है ना, क्योंकि जो डाटा आया है उसका हमें एनालिसिस तो करना पड़ेगा, क्योंकि जो हमने hypothesis बनाई है, जो हमने परिकल्पना बनाई है, उसका परीक्षण, उसका टेस्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, हमें डाटा इकट्ठा करना पड़ेगा। और डाटा इकट्ठा करके हमें उसका एनालिसिस तो करोगे, उसका विश्लेषण सो करोगे तो हमने मान लेते हैं कोई भी टेस्ट लगाया, काई स्क्वायर टेस्ट लगा दिया, जेड टेस्ट लगा दिया, टी टेस्ट लगा दिया, कोई हम टेस्ट लगा के हम अकॉर्डिंग टू डाटा हम उसकी एक वैल्यू निकाल रहे हैं। इस बात को समझ गए। अगर वैल्यू के अंदर ये डिसाइड हो गया, ठीक है, कि भाई ये पंद्रह परसेंट है नहीं है, तो क्या हो जाएगा, हमारा alternative hypothesis एक्सेप्ट हो जाएगा और null hypothesis है वो रिजेक्ट हो जाएगा एग्जाम्पल के तौर पे। और पंद्रह है तो नल एक्सेप्ट हो जाएगा और अल्टरनेटिव क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। आपको पता है दोनों के दोनों एक टाइम तो हो नहीं सकती, या तो ये एक्सेप्ट होएगी null hypothesis और ये रिजेक्ट होएगी, या फिर ये रिजेक्ट होएगी और ये एक्सेप्ट होएगी। ऐसा ही तो होगा ना, अरे ऐसा ही तो होगा, सीधी सी बात है, दोनों एक साथ कैसे बात हो सकती है। तो कोई भी रिसर्चर होता है ना, कोई, अब ये मैं क्वेश्चन की बात कर रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन भी पूछा गया था कि कोई भी रिसर्चर यानी कि शोधकर्ता होता है, उसका मकसद होता है null hypothesis को एक तरह से डिस्प्रूव करना, है ना, कि क्योंकि null hypothesis तो डिफरेंस मानती नहीं है, ठीक है ना, तो उसको उसको क्या करना है, डिस्प्रूव करना है, क्योंकि वो अपनी बात को प्रूव करने की कोशिश करेगा, यानी कि alternative hypothesis की, वही तो उसका रिसर्च है, वही तो उसका प्रॉब्लम है। तो ये भी ध्यान रखना और आगे स्टेटमेंट को पढ़ेंगे भी। तो इस स्टेप को हमने आगे बढ़ाया है, ठीक है, कि हमने कोई भी टेस्ट करा, तो कोई भी टेस्ट करते हैं तो हम एक वैल्यू लेते हैं, अगर आपने कभी नाम सुना हो तो सिग्निफिकेंट लेवल बोलते हैं, है ना, क्या बोलते हैं, सिग्निफिकेंट लेवल। इसका हम समझेंगे क्या होता है। सिग्निफिकेंट लेवल होता है जैसे पाँच परसेंट का होता है या फिर एक परसेंट सिग्निफिकेंट लेवल। बेसिकली पाँच परसेंट को हम जीरो पॉइंट जीरो पाँच भी लिख सकते हैं, एक को जीरो पॉइंट जीरो वन भी लिख सकते हैं, पाँच बटे सौ किया है और कुछ नहीं, है ना। सिग्निफिकेंट लेवल पाँच परसेंट या एक परसेंट। फिर इसको सिग्निफिकेंट लेवल को अल्फा से लिखते हैं, ठीक है ना। और एक होता है कॉन्फिडेंस लेवल, क्या होता है, कॉन्फिडेंस लेवल, कॉन्फिडेंस लेवल जिसको हम सी से लिखते हैं। और कॉन्फिडेंस लेवल को हम सी से लिखेंगे तो ये कितना आ गया, ये पिचानवे हो जाएगा, क्योंकि ऊपर पाँच परसेंट है, सिग्निफिकेंट लेवल है। अगर एक परसेंट सिग्निफिकेंट लेवल है तो निन्यानवे परसेंट हो जाएगा कॉन्फिडेंस लेवल। तो अब सिग्निफिकेंट लेवल क्या है, इसको एक बार समझिए। सिग्निफिकेंट लेवल ये है कि आपने जो hypothesis एज्यूम किया, हमने कोई hypothesis बनाई ना कि पंद्रह नहीं होगी, बीस होगी, पच्चीस होगी, वो हमारा अजम्पशन है, हमने अज्यूम किया क्योंकि hypothesis का एक अजम्पशन ही है। और एक हमने जब टेस्ट लगाया, जब हमने रियल में डाटा इकट्ठा करे और डाटा इकट्ठा करके हमने टेस्ट लगाया, तो हम उसका डिफरेंस देखेंगे कितना है। अगर डिफरेंस नहीं है, है ना, तो तो फिर null hypothesis ही एक्सेप्ट हो जाएगी। अगर सिग्निफिकेंट है यानी कि डिफरेंस है, अगर पाँच परसेंट है, जैसे मान लो पाँच परसेंट का मतलब है कि अगर वो जो डिफरेंस है वो पाँच परसेंट से ज़्यादा है तो वो वैल्यू सिग्निफिकेंट है, अगर पाँच परसेंट से कम है तो नॉन सिग्निफिकेंट हो जाएगा और null hypothesis एक्सेप्ट हो जाएगा। मेरी बात समझ रहे हो? अरे समझे कि नहीं समझे? आपने कोई अज्यूम किया है ना, कोई परिकल्पना की, अज्यूम किया कि इतना आएगा, है ना, एक तो वो अजम्पशन है आपका, और एक आपने रियल में डाटा इकट्ठा किया और डाटा इकट्ठा करके भी तो आपका रिजल्ट आएगा, है ना। कोई टेस्ट लगाया आपने, जैसे जेड टेस्ट लगाया तो आपके डाटा है, फिर इनको मैच करोगे, है ना। तो अगर हमने पाँच परसेंट का सिग्निफिकेंट लेवल ले रहे हैं तो इट मीन्स जो ये डाटा एज्यूम किया था और जो हमारा टेस्ट लगाने के बाद डाटा आया है, अगर ये इनका डिफरेंस पाँच परसेंट से ज़्यादा है तो सिग्निफिकेंट है, और सिग्निफिकेंट है तो alternative hypothesis एक्सेप्ट हो जाएगी और null hypothesis क्या हो जाएगी, रिजेक्ट हो जाएगी। अगर पाँच परसेंट से कम है तो वो नल एरिया में ही आ गया, क्योंकि हमने क्या माना है कि पाँच परसेंट होएगा तभी सिग्निफिकेंट मानेंगे, डिफरेंस पाँच परसेंट होएगा तभी मानेंगे, या पाँच परसेंट से ज़्यादा होएगा तब मानेंगे। अगर पाँच परसेंट से कम आ जाएगा तो वो बात नल ही हो जाएगी, null hypothesis हो जाएगी। अभी एक बार आराम से एक मैप से समझते हैं, है ना, एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का ग्राफ बना के समझते हैं, आराम से समझना, ठीक है ना। जैसे मैंने यहाँ लिख दिया है कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट हमने कितना माना है, वही पाँच परसेंट यानी कि zero point zero five percent. मैं आपको एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व आपको पता है ऐसा बनता है, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व ये बन गया, ठीक है ना। तो अगर वैल्यू, ठीक है, थोड़ा सा टेढ़ा बन गया क्या, कोई बात नहीं, आप समझ तो रहे हैं। अगर वैल्यू यहाँ पे रहेगी, यहाँ पे रहेगी, अगर वैल्यू यहाँ पे रहेगी, इसके बीच में रहेगी, तो यहाँ पे अगर वैल्यू है तो null hypothesis एक्सेप्ट होगा। null hypothesis क्या होगा, h0 क्या होगा, एक्सेप्ट हो जाएगा। अगर वैल्यू इधर है, ये देखो, ये अगर वैल्यू इधर है, यहाँ पे वैल्यू है, ये वैल्यू है, अल्फा है ये, है ना, ये वैल्यू है, इधर है, यानी कि हमने पाँच परसेंट बोला है ना, पाँच परसेंट यानी कि ढाई परसेंट इधर हो गया, है ना, ये वाला, और ढाई परसेंट ये एरिया हो गया, यानी कि मैं कह सकता हूँ जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव ये हो गया और जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव ये हो गया, है ना, ढाई परसेंट पाँच परसेंट यानी कि जीरो पॉइंट जीरो फाइव है, इसका मैंने अल्फा का हाफ किया है, है ना, क्योंकि आधा एरिया इधर है नेगेटिव वाला और पॉजिटिव वाला इधर है। बात समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? अरे बताइए, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? मैं दोबारा समझा देता हूँ, इसको मिटा के एक बार दोबारा समझाता हूँ, आपने दिमाग लगाया नहीं अभी, दोबारा समझ रहे सर हम समझ रहे हैं। अरे नहीं, आपका दिमाग कहीं और चला गया, आपको कैसे पता, सब पता रहता है मेरे को। चलो अब एक बात सुनो, हम क्या करते हैं, एक एक नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व बनाते हैं। ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व बन गया, ठीक है ना, ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का कर्व बन गया, ठीक है ना, चलो बना दिया। अब नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का जो कर्व बना है, है ना, उसको हम बेल शिफ्ट बनता है, ये बेल शिफ्ट बनता है, ठीक है। अब जो वैल्यू इधर आएगी, जो वैल्यू देखो, ये तो ये इधर वाला एरिया आ गया अल्फा टू वाला, अल्फा अल्फा है ना, अल्फा वाला आ गया, अल्फा मतलब सिग्निफिकेंट वैल्यू वाला, ये ना, ये तो माइनस की है और ये प्लस की वैल्यू है। अगर इस एरिया में आएगी वैल्यू, जो हम लेवल की सिग्निफिकेंट वैल्यू की बात कर रहे हैं, अगर यहाँ पे आएगा कोई वैल्यू इधर वाली आएगी तो वो सिग्निफिकेंट रहेगी, और यहाँ पे null hypothesis, अगर वैल्यू यहाँ पे आ रही है तो null hypothesis है वो क्या हो जाएगी, रिजेक्ट हो जाएगी, क्योंकि पाँच परसेंट का दायरा यही है, है ना, यानी कि ढाई परसेंट का इधर हो गया, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो टू फाइव, है ना, और 0.025, या फिर मैं कह सकता हूँ 2.5% और 2.5%, क्योंकि हमारा significant value यही है ना। तो अगर वैल्यू यहाँ की आई, यहाँ पे आएगी, तो null hypothesis है वो क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि हमने कहा है 5% significant value मानी है। अगर डिफरेंस 5% से ज़्यादा आ रहा है तो null hypothesis क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। अगर कम आ रहा है तो इधर आएगा वैल्यू, इसमें आएगी, और ऐसे जैसे इसमें आ जाती है वैल्यू 95% में यहाँ पे आ जाती है वैल्यू, तो सीधी सी बात है यहाँ पे null hypothesis क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा। null hypothesis क्या हो जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा। अब बात समझे हो कि नहीं समझे? ठीक है। अब मैंने एक एग्जाम, ये जेड टेस्ट में मैंने कुछ बात लिखी है, आप थोड़ा धैर्य बनाए रखोगे तो सारी बातें आपको समझ में आ जाएगी। हम 5% significant value की बात कर रहे हैं। देखो ये जो 0.025 है, है ना, ये 5% की बात हो रही है, क्योंकि 5% को अगर डिवाइड करोगे 100 से तो कितना आ जाएगा, 0.05 आ जाएगा। और आज 0.05 का दोनों टू टेल टेस्ट है, वो टू टेल हो गई ना ये, तो 0.05 को आधा करो कितना आ गया, 0.025, तो आधा इधर लिख दिया, आधा इधर लिख दिया, ये बात है। तो ये कह रहा है कि now these are value we can check from the Z table. आपको, आपको जेड टेस्ट वगैरह लगाएंगे तो टेबल से ये वैल्यू मैच करनी पड़ेगी, अलग से दी हुई आती है। तो जेड टेबल में जैसे अल्फा है 0.025 है ना, तो जेड कितना है 1.96 है। आप याद रखना, अगर अल्फा कितना है, ये वैल्यू आपको टेबल में देखने से मिलती है। अगर अल्फा की वैल्यू 0.025 है, है ना, तो जेड की वैल्यू कितनी है 1.96, याद रखना, है ना। सो 1.96 on the right side and the right side and minus one, minus one point nine six on the left side. तो अगर मैं अल्फा 0.025 की वैल्यू हमें 1.96 है, तो जेड की वैल्यू यहाँ कितनी है 1.96। ये जेड की वैल्यू इस एरिया के लिए, और इस एरिया के लिए क्या हो गया, माइनस में हो जाएगी 1.96। अगर देखो अब सीधा लिखा हुआ है ना, अगर वैल्यू, अगर हमने जो टेस्ट लगाया, अगर इसकी वैल्यू माइनस वन पॉइंट नाइन सिक्स से ज़्यादा आ रही है तो वो क्या होगा, अगर यहाँ पे जेड टेस्ट हमने लगाया और हमने जो वैल्यू आई है हमारी, अब बात समझने की कोशिश कर रहे हैं ना कि जो हमारी वैल्यू आई है वो अगर 1.96 से ज़्यादा आई है, है ना, तो हम null hypothesis को रिजेक्ट कर देंगे, क्योंकि इस एरिया में आएगी वो वैल्यू, है ना, इस एरिया में आएगी और इस एरिया में आएगी तो रिजेक्ट कर देंगे, है ना, और नहीं तो हम null hypothesis को क्या कर लेंगे, एक्सेप्ट कर देंगे। तो यही है ना, if the value we get Z from the test is lower than one by minus, यानी कि इससे तो लोअर आनी चाहिए और इससे क्या आनी चाहिए, हायर आनी चाहिए, क्योंकि ये माइनस की वैल्यू है तो इससे तो लोअर आएगी, है ना, lower than minus one point one, one point nine six और higher than mine one point nine six अगर आ जाती है वैल्यू, तो क्योंकि इस एरिया में आएगी वो हायर वाली और लोअर वाली वन पॉइंट नाइन सिक्स में इधर आएगी, तो इस एरिया में आएगी तो null hypothesis को हम क्या कर देंगे, रिजेक्ट कर देंगे। और जैसी null hypothesis क्या होगी, रिजेक्ट होगी, अल्टरनेटिव एक्सेप्ट हो जाएगी। अगर वैल्यू इसमें आ जाती है इस एरिया में तो क्या हो गया, null hypothesis है वो एक्सेप्ट हो जाएगी। ये बात आप समझे हो क्या? चलो बहुत बढ़िया। आगे अगर हम बात करते हैं, मैंने यहाँ पे null hypothesis के बारे में कुछ बातें लिखी है, वो भी आपको ध्यान रखनी है। ये बात आपको समझ में आई होगी, चलो ठीक है। देखो null hypothesis में सीधा लिखा हुआ है ना, इसको एच नोट से डिनोट करते हैं, no difference between two situation. सीधी सी बात है, शून्य परिकल्पना का मतलब हमने शुरुआत से ही बात कर रहा हूँ कि देयर इज नो डिफरेंस। और ये बात जो सेकंड है ये आपको याद रखनी है, null hypothesis statements are not proved by the researcher. शून्य परिकल्पना कथन शोधकर्ता द्वारा सिद्ध नहीं किए जाते हैं। बेसिकली इसको क्या प्रूव करेगा, इसको तो नहीं करना, इसको तो इसको डिस्प्रूव करना है। किसको? रिसर्चर को। इसको प्रूव किसको करना है? अल्टरनेट को। ये आपको ध्यान रखना है। जैसे null hypothesis का एग्जाम्पल देखो कि हम दो मेथड को कंपेयर करते हैं ए और बी को, ठीक है ना, लेकिन हम पाते हैं कि दोनों के दोनों इक्वली गुड है, कि देयर इज नो डिफरेंस, तो वो क्या है? null hypothesis है। तो ये आपको बात समझ में आई होगी। अगर मैं बात करूं alternative hypothesis की, जिसको ha या एच वन से लिखते हैं बेसिकली, है ना, इसको जब आपको कोई बोले ना रिसर्च hypothesis या सब्सटेंटिव रिसर्च hypothesis, तो मतलब वो alternative hypothesis ही बोल रहा होता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और इनमें सिग्निफिकेंट डिफरेंस होगा, हमने बात की है, सिग्निफिकेंट डिफरेंस होगा तभी null hypothesis है वो क्या होगी, रिजेक्ट होगी और अल्टरनेटिव एक्सेप्ट होगी। और यही जो alternative hypothesis होती है, यही रिसर्चर को क्या करना होता है, प्रूव करना होता है, सिद्ध करना होता है, ठीक है ना। और जैसे we found that girls are more good in math than boys, देखो ये डिफरेंस क्रिएट कर रहा है ना कि मैथ में लड़कियां ज़्यादा इंटेलिजेंट है बजाय बॉयज़ के, तो ये क्या है, एक alternative hypothesis है। आपको ये बात समझ में आएगी क्या? अरे बताओ समझ में आएगी क्या? बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ ध्यान से समझना है, ठीक है। और ये नोट देखो, आपको स्टेटमेंट में ये नोट भी पूछा जा सकता है। ये नोट क्या कह रहा है, the rejection of null hypothesis indicated that the difference have statistical significant. अगर आप null hypothesis को अस्वीकार कर रहे हो यानी कि रिजेक्ट कर रहे हो, तो किस कंडीशन में रिजेक्ट करोगे? जब जो डिफरेंस है वो सिग्निफिकेंट है तभी करोगे। यही तो बात कह रहा है कि जो डिफरेंस है वो सिग्निफिकेंट है, है ना, तो इसीलिए null hypothesis डिस्प्रूव होगी और अल्टरनेटिव एक्सेप्ट हो जाएगी। And the acceptance of null hypothesis indicate that the difference are due to chance. अगर आप एक्सेप्टेंस हो रहा है null hypothesis का, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि जो डिफरेंस आ रहा था वो सिग्निफिकेंट नहीं था, बेसिकली वो बाई चांस ही आ गया, लेकिन आपका डिफरेंस वो सिग्निफिकेंट नहीं था, ये बात ये बोलता है, ठीक है। समझ में आ गई बात? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज ध्यान में रखना। हम्म, और इसमें टाइप वन और टाइप टू एरर भी होता है फ्रेंड्स, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में कर लेंगे, टाइप वन और टाइप टू एरर, ठीक है ना। और इसके बाद ये क्वेश्चन भी है, ये टाइप वन और टू से जुड़ा हुआ है, मैं आपको टाइप वन और टाइप टू बाद में करा दूंगा, पहले एक क्वेश्चन देखना और आप टाइप वन और टाइप टू आप कमेंट बॉक्स में या स्टेट बता सकते हो क्या होता है। पहले एक क्वेश्चन करते हैं, देखो क्या कह रहा है, level of significant Is the probability of rejecting null hypothesis. सीधी सी बात है कि अगर, अगर महत्व का स्तर अच्छा, सुन, महत्व का जो स्तर है यानी कि लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट है, अगर वो सही है तो हम एच जीरो, h0 यानी कि null hypothesis को रिजेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल सही बात है ये। और ये कह रहा है कि टाइप वन एरर के बारे में कह रहा है, कह रहा है कि null hypothesis when it is not true, है ना, इन द एक्सेप्ट कर लेते हो आप, कब कर लेते हो, accept null hypothesis when it not true. आप बताओ ये कौन सी होगी। बेसिकली ये कह रहा है कि null hypothesis है वो ट्रू नहीं है, है ना, और इसको हम एक्सेप्ट कर लेते हैं, तो ये टाइप वन एरर कह रहा है। ये स्टेटमेंट ठीक है या गलत बताओ, कमेंट बॉक्स में बताना, ठीक है। ये स्टेटमेंट, पहला वाला स्टेटमेंट तो ठीक है, इस स्टेटमेंट को बताना, क्योंकि मैंने टाइप वन और टाइप टू करवाया नहीं है, आपको होमवर्क दिया है, तो ये ध्यान रखना प्लीज़, इसका आंसर बताना आप। और ये क्वेश्चन जो अभी हमने बात की थी, ये क्या क्वेश्चन कह रहा है, a researcher fails to reject the null hypothesis in his or her research, what implication will it carry for his or her principal research hypothesis. वो कह रहा है कि एक शोधकर्ता अपने शोध में शून्य परिकल्पना को अस्वीकार करने में विफल रहता है, यानी कि वो null hypothesis को रिजेक्ट नहीं कर पाया, fails to reject null hypothesis, यानी कि null hypothesis को रिजेक्ट करने में फेल हो गया। अगर वो null hypothesis को रिजेक्ट करने में फेल हो गया तो सीधी सी बात है null hypothesis एक्सेप्ट हो गई, और जैसे ही null hypothesis एक्सेप्ट हो जाएगी तो जो रिसर्च hypothesis थी वो रिजेक्ट हो जाएगी, सीधी सी बात है। तो rejecting the research hypothesis, simple सी बात है, ठीक है, बिल्कुल बेसिक सी बात है। तो ये hypothesis वाली बात आपको समझ में आई होगी, परिकल्पना वाली बात। ये आपको एक होमवर्क है, एक और अगर आप करना चाहो तो बहुत इंपॉर्टेंट है, नेक्स्ट में हम बात भी कर लेंगे। कह रहा है एक conceptual hypothesis is drawn from the implication of एक, एक वैचारिक परिकल्पना के निहितार्थ से तैयार की गई है। मैं इसका आंसर बता देता हूँ, आप सोचोगे दो होमवर्क दे दिए, एक ही दे रहा हूँ। इसका आंसर थ्योरी है और वो कैसे है आप बताना। एक conceptual hypothesis is drawn for the implication of a, एक वैचारिक परिकल्पना के निहितार्थ से तैयार की गई है, ये सिद्धांत इसका आंसर है। क्यों है ये आप कमेंट बॉक्स में बताना। और आप लोग खुश रहें फ्रेंड्स और अच्छे से पढ़ाई करते रहें और किसी भी तरह की टेंशन ना लें। आपको मैं एक इन्फॉर्मेशन अब दे देता हूँ कि प्ले स्टोर में अपनी ऐप है जिसका नाम है SWMG। इस पर हम कंप्लीट पेपर वन पढ़ते हैं और पेपर टू में इन्वायरमेंटल साइंस और एजुकेशन के बारे में हम पढ़ाई करते हैं अच्छे से, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में। अगर आप पेपर वन ज्वाइन करते हैं तो डेली लाइव क्लासेज आपको मिलती है, और अगर लाइव नहीं देख पाते तो रिकॉर्डेड सेशन भी आप देख सकते हो, पीडीएफ फाइल भी मिलती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों माध्यम में होता है। तो आप SWMG ऐप को प्ले स्टोर में जाके इंस्टॉल करें, रजिस्टर नाउ पे क्लिक करें, आपका नाम, आपका फ़ोन नंबर, आपका ईमेल एड्रेस और अपना पासवर्ड कोई भी यहाँ पे क्रिएट करके रजिस्टर नाउ पे क्लिक करें और फिर कोर्स पे जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है ना फ्रेंड्स। और कोई भी आपकी क्वेरी हो तो कमेंट जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स है वहाँ पे नंबर दिए होते हैं, व्हाट्सअप करके या कॉल करके वर्किंग डेज में साढ़े दस बजे से मॉर्निंग में, साढ़े चार बजे इवनिंग में आप मैसेज या कॉल करके जानकारी ले सकते हैं, ठीक है ना। और वैसे आपको सारी इन्फॉर्मेशन प्ले स्टोर में ऐप पे सब में मिल जाएगा। तो ऑल द वेरी बेस्ट, आप लोग खुश रहें और अपने चित्त को शांत रखें, किसी भी तरह की कोई टेंशन ना लें फ्रेंड्स। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, आराम से चीज़ों को समझने की कोशिश करें, सब बहुत बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।